कि साथियों एक तरफ हमें निर्यात को बढ़ाना है तो वहीं दूसरी तरफ आयात पर अपनी निर्भरता को निरंतर कम करना है हम अक्षर कहते हैं कि भारत अनाज में आत्मन निर्भर है केवल गेहुं धान और चीनी में आत्मन निर्भरता काफी नहीं है जब हम खाद्य सुरक्षा की बात करते हैं तो यह सिर्फ आटे और चावल तक सिमित नहीं नहीं है मैं आपको कुछ बातें याद दिलाना चाहता हूं खाने के तेल का आयात हो दाल का आयात हो मचली के चारे का आयात हो फूर सेक्टरन में प्रोसेट और अन्ने उत्पादों का आयात हो इस पर हम हर वर्ष आप चौंक जाएंगे मेरे किसान भाई बहनों को जगाईए हर वर्ष दो से धाई लाग करोड रुपया हम खर्च करते हैं जो पैसा बिदेश जाता है यानि यह पैसा बिदेश बेजना पड़ता है यह भारत जैसे अन्नप्रधान देश के लिए क्या सही बात है क्या इतने बड़े होनार सहकारी छेत्र गया नेत्रत्व मेरे सामने बैटा है तो मैं स्वाभावी ग्रुप से आप से प्रिक्षा करता हूं कि हमें क्रांती के दिशा में जाना पड़ेगा कि यह पैसा भारत के पिस्कास किसानों के जेब में जाना चाहिए तक नहीं जाना चाहिए क्यों भी देश जाना चाहिए साथ्यों हम यह समझ सकते हैं कि हमारे पास तेल के बड़े कुए नहीं है हमें पैट्रोल डीजल महार से मंगाना पड़ता है वो अमारी मजबूरी है लेकिन खाने के तेल में उसमें तो आतमंदिर भरता संभव है आपको जानकारी होगी कि केंद्र सरकार में इसके लिए मिशन मोड़े काम किया है जैसे एक मिशन पाम ओयल शुरू किया है पामोलिन की खेती पामोलिन का तेल उसे उपलब दो उसी प्रकार से तिलहन के फसलों को बढ़ावा देने के लिए बड़ी मात्रा में इनिशिटिव लिए जा रहे हैं देश की कॉपरेटिव संस्ताएं इस मिशन की बागडोर ठाम लेगी तो देखिएगा कितनी जल्दी हम खाद्य तेल के मामले में आप मंदिर पर हो जाएंगे आप किसानों को जागरुक करने से लेकर प्लांटेशन टक्लालोजी और खरीदी से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी हर प्रकार की सुविधाएं दे सकते हैं